Assalam Alaikum वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज का मेरा favourite recipe restaurant style buffalo wings और इंशाल्लाह इसके ऊपर आप लोगों का भी फेवरेट होगा को मेरी उम्मीद है। बिस्मिल्लाह। ये आके मेरे पास आधा किलो चिकन का wings था, सो ये हल्दी से धोई करके येलो है उसके वास्ते इसमें एक टीस्पून मैं लहसुन डाली, एक टीस्पून नमक, एक टीस्पून काली मिर्ची, एक टीस्पून लाल मिर्ची और एक टीस्पून आके काला नमक। इसको मैं जो है अच्छा मिक्स कर ली। आप लोग इसमें ऑयल मिलाना हो तो भी ऑयल मिला लो, मैं बाद में मिलाती, आप लोगों की मर्ज़ी है कैसा करना है। I prefer, मैं बाद में मिलाना प्रेफर करती हूँ। ये अच्छा मैं मिक्स कर लिया बाद से जो है इसमें आधा कप मैदा जो है वो डाल ली। वो डाल के जो है ये बाउल को मैं मूछ के शेक कर ली, सो that पूरा इवनली जो है वो मैदा स्प्रेड हो जाएगा इंशाल्लाह। ये हो गया, मैदा पूरा स्प्रेड हो गया। इसमें मैं जो है अब आके ऑयल डाली। ऑयल डाल के फिर शेक करने से क्या होता है तो वो मैदा भी जो है बाइंड हो जाता और जब आप फ्राई करते वो मैदा नहीं निकलता। मैं जो है दो मेथड से आज बना रही हूँ, एक एयर फ्रायर से और एक आके नॉर्मल deep fried. दोनों कैसा बनते देखेंगे इंशाल्लाह। ये हो गया मेरा मैरिनेट प्रिपेयर्ड हो गया। इसको थोड़ा देर आप रख लो, एक आधा घंटा बिफोर इसको फ्राई करने से पहले एक आधा घंटा रख लो। अब ये आके एयर फ्रायर में मैं पहले सब आके खाली ब्रश करके ऑयल मैं जो भी मेरा चिकन फ़िश रख देती थी, और उससे क्या होता तो पूरा वो ऑयली ऑयली हो जाता, बहुत उसको वॉशिंग बहुत प्रॉब्लम होता, क्लीनिंग के लिए जो है बहुत <laughs> मुश्किल होता। इसलिए मैं थोड़े दिन से ये वैक्स पेपर जो है ना, बटर पेपर, बटर पेपर कुछ फोल्ड करके एक चार पांच टाइम फोल्ड करके इसमें स्मॉल कट्स डाला ले तो ये ऐसा बन जाता। इसमें क्या होता तो ऑयल इसमें अब्जॉर्ब होता और लगता नहीं, नीचे नहीं जाता, तो आपको क्लीनिंग में ज़्यादा तकलीफ़ नहीं होती। हाँ, आप लोग भी ऐसा ट्राई करो जिसके पास एयर फ्रायर है ऐसा। आजकल तो मिलता है एक्चुअली, बट uh, मेरे पास uh, मैं नॉर्मल मेरे वैक्स पेपर रख के करी। इसमें जो है मैं मेरे wings को रख ली, थोड़ा गैप रखो, पूरा मिला के डाल डालो नको। मैं आके आधा इसमें बनाई, आधा के डीप फ्राई करी थी। तो ये जो है एयर फ्रायर में 180 डिग्रीज में मैं सिक्स मिनट्स पहले डाली, डाल के पकाए बाद फिर मैं पलटा के सिक्स मिनट्स करी मैं। तो ये सिक्स मिनट्स पके तक मैं जो रिमेनिंग मेरा चिकन था ना, उसको जो है डीप फ्राई करने के लिए मैं स्टार्ट कर डाली। अब यहाँ जो है ऑयल में गरम हुए बाद से ये रिमेनिंग चिकन को मैं डीप फ्राई के वास्ते डाल दी। डालते सोच आगे कभी भी आके आपका लैडल जाके मूव करो ना को, क्योंकि आपका मैरिनेट निकलने के चांसेस रहते हैं। थोड़े देर वो पकने छोड़ो, उसके बाद उसको मूव करो, उसको हिलाओ, तो नहीं तो आप फ़ौरन हिलाना शुरू करें तो उसका मैरिनेट निकल जाएगा। ये ट्राई करो, इंशाल्लाह जो है आपके घर के हर एक मेंबर को पसंद आएगा इंशाल्लाह। बहुत मज़े का रहता, बहुत तेज वो एक restaurantstyle रहता और घर बाहर जाके खाने का ज़रूरत ही नहीं है। आप जब घर में बनाते हैं, जब बाहर जाते हैं तो कुछ दूसरा ट्राई करो, ये आप घर में अच्छा रहता। अब ये जो सिक्स मिनट्स हो गए थे तो मैं इसको पलटा के, गरम था तो पलटा के फिर एक सिक्स मिनट्स मैं करी, बट टोटली ट्वेल्व मिनट्स में क्रिस्पी नहीं हुआ था तो मैं अगेन टू मिनट्स करना पड़ा था। अब ये वो फ्राई हुए तक मैं जो पैन में चार टेबल स्पून बटर, आप लोग हाँ टू से फोर कितना होता है डाल लो। मेल्ट हुए बाद क्या करना को तो वंस अच्छा मेल्ट हुए बाद से ये सॉस, ये एक कप आके hot sauce, hot chilli sauce जो है आपके पास जो भी अवेलेबल है, कोई भी ब्रांड पर पर्टिकुलर करके नहीं, मेरे पास श्रीराचा था और टोबैस्को था तो मैं दोनों मिक्स करके एक कप, आधा किलो चिकन को एक कप ये डाल दी मैं। डाल के थोड़ा सा पाया से वो निकाल के ठंडे के वास्ते रख दी। ये वो सिक्स ट्वेल्व मिनट्स हो गए थे, फिर मैं टू मिनट्स रखी थी, so fourteen minutes, fourteen to fifteen minutes लग जाएगा। तो ये जो है सो फ्राई होने को था हमारा चिकन। फ्राई हुए बाद से इसको अच्छा क्रिस्पी हुए तक फ्राई करो। ये मेरे घर में फैमिली को पसंद आई, बाहर जो भी खाए उन लोगों को सबको पसंद आया। तो ये आप लोगों के लिए इंशाल्लाह बनाओ और बोलो कैसा बना करके।
इंशाल्लाह आप लोगों का जो है, जो भी कमेंट्स आएंगे, जो भी फीडबैक्स आएंगे, वो हम लोगों को हेल्प करता बहुत। तो ज़रूर जो है ये मैं अब निकाल डाली फ्राई हुए बाद से बाउल में। तो आप लोगों के कमेंट ज़रूर दियो because it really helps us और मोटिवेटिंग भी रहता बहुत माशाल्लाह। और ये जो air fried का था ये एक दूसरे बाउल में मैं निकाल ली। बड़े बाउल में जो है फ्राइड वाला था और छोटे बाउल में एयर फ्रायर वाला। ये जो सॉस है साइड से डालो, साइड से मिडल तक लाओ, मिडल से साइड लाओ ना को बिकॉज सॉफ्ट होने का चांसेस रहता। तो ऐसा डाल के उसको आप आके अच्छा टॉस कर लेना। पूरा सॉस को यूज़ करो, जितना सॉस रहता उतना मज़े का रहता। तो अच्छा टॉस कर ले को। आ, दोनों वेर इक्वली गुड। ऐसा नहीं है कि एयर फ्रायर वाला जो है हेल्थी रहने से ये टेस्टी नहीं रहता करके, वो कॉन्सेप्ट निकालो। एयर फ्रायर का सेम इक्वल रहता, तो दोनों टेस्टी बहुत थे, सेम टेस्ट था। तो जो राइट हैंड साइड में है सो deep fried वाला एंड लेफ्ट हैंड साइड वाला है सो एयर फ्रायर। ये जो है मायोनीज के साथ खाओ, आप लोग फ्राइड राइस के साथ बना सकते हैं या एज एन एपेटाइज़र बना के खाओ। आपके फ्रेंड्स एंड फैमिली को शेयर करो और ज़रूर से फीडबैक दो। और आप हमारा वीडियो पसंद आया रहा है तो लाइक करो, ये मैं <laughs> टेस्ट करी सो लाइक करो, शेयर करो, ज़रूर से सब्सक्राइब करो अगर आप लोग अब तक सब्सक्राइब नहीं कर को रहे तो, और bell icon को प्रेस करो। इससे क्या होगा तो आप लोगों को डायरेक्टली नोटिफिकेशन मिल जाएगा। Jazakamullah khayr.